नमस्कार, आप देख रहे हैं Itihas ke Panno se ये यूट्यूब चैनल। यहाँ पर हम हमारे इतिहास के बारे में, हमारी परंपरा के बारे में या कई अन्य विषयों पर जानकारी लेते हैं। आज हम देखेंगे राजा रावल ratan singh इनके बारे में। राजा रावल ratan singh Chittorgarh वर्तमान में Rajasthan, भारत में मेवाड़ राज्य के शासक थे। वह गुहिला वंश के रावल शाखा के आखिरी शासक थे। सी 1303 में Alauddin खिलजी ने उन्हें पराजित किया था। उन दिनों में राजाओं के लिए एक से अधिक पत्नी होना आम था, इसलिए जब ratan singh के पास पहले से ही एक नगमाती नाम की पत्नी थी, तब वह padmavati के पिता द्वारा आयोजित स्वयंवर में गए और राजाओं और राजकुमार को हराकर padmavati के साथ शादी की। मेवाड़ के इस शासक के बारे में कई कहानियां हैं। इनमें से ज़्यादातर कहानियों में उन्हें Ratnasimha का खिताब दिया गया है। ऐसी एक काल्पनिक कहानियों में से एक रावल को Ratan Sen के रूप में जाना जाता है। मुलिक मोहम्मद जैसी द्वारा लिखित एक कविता पद्मावत में इस चरित्र की शुरुआत में वर्णित है। इस कविता के अनुसार Ratan Sen की पत्नी rani padmini की मोहक सुंदरता के बारे में प्रशंसा पत्र, पत्र के बाद चित्तौड़, चित्तौड़ पर खिलजी वंश के राजा Alauddin खिलजी ने आक्रमण किया था। चित्तौड़ पहाड़ी के पैर पर पहुंचने के बाद अपनी सेना के दो पक्षों में किले पर अलग-अलग हिस्सों पर हमला किया। असफल घेराबंदी के दो महीने बाद हमलावरों ने मंजनील का उपयोग करके किले पर पत्थर पड़े, लेकिन अब भी किले को पकड़ने में असफल रहा। अंत में 26 अगस्त 1303 को आक्रमणकारियों ने किले में प्रवेश करने में कायम, कामयाब रहे। तब राय किले से बाहर निकालकर आत्मसमर्पण कर चुका था। Alauddin ने उन पर शाही दया प्रदान किया, लेकिन सभी अन्य हिंदुओं को सूखी घास की तरह कट करने का आदेश दिया। इस आदेश के परिणाम स्वरूप एक दिन में 30,000 हिंदू मारे गए। मुस्लिम शासक Alauddin खिलजी ने Ratnasimha को हराया। Alauddin padmini पर कब्जा करना चाहते थे, इसलिए उसने रावल की भूमि पर हमला किया। हालांकि वह कभी भी rani padmini को बंधक बना नहीं सकता था। वह कभी भी rani padmini को बंधक बना नहीं सकता था। उसने किले के अन्य कई स्त्रियों के साथ अपने सम्मान बनाए रखने के लिए padmini और अन्य महिलाओं ने खुद को दुश्मन के हाथों में गिरने से बचाने के लिए Jauhar किया और सभी महिलाएं जलकर खाक हो गई। इसी तरह rani padmini ने अपना स्वाभिमान भी बचाया और खुद को भी बचाया। धन्यवाद। ये वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन, बेल आइकॉन दबाइए, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेंगी। धन्यवाद।